नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम DEO Junior assistant का जो सेकंड शिफ्ट में पेपर हुआ था उसको सॉल्व करेंगे। और हमने यहाँ पे हिंदी के 20 प्रश्न लिए हैं और इनका संपूर्ण विश्लेषण मैं आज आपको बताने वाली हूँ। तो बने रहिएगा अंत तक वीडियो में, और यदि मेरा ये प्रयास अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ता, ताकि आने वाले जो अपडेट्स हैं वो आपको सबसे पहले मिल सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले भी कहा था कि जो पुराने पेपर होते हैं उनको सॉल्व करना या उनको देखना जो है वो बहुत ज़रूरी होता है ताकि हमें आने वाले जो पेपर्स होते हैं उनकी एक रणनीति पता चल जाती है और किस तरह से हमारे पास प्रश्न पूछे जाते हैं ये हमें पता चलता है और हमें तैयारी करने में आसानी होती है। तो आपसे मैं यही कहूँगी कि आप प्रीवियस ईयर्स के जो पेपर होते हैं उन्हें ज़रूर ज़रूर सॉल्व कीजिए, चाहे आप कहीं से भी करते हों। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का सबसे पहला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द है। वर्तनी से देखो, जैसे कि मैंने अभी, अगर आपने पुराने वीडियोस नहीं देखे, पुराने पेपर सॉल्व नहीं किए, उन्हें भी आप ज़रूर देखिए। तो इस तरह के प्रश्न जो होते हैं ना, भले उनका थोड़ा सा प्रश्न का पैटर्न अलग होता है या प्रश्न दूसरा होता है, लेकिन आ, होते बिल्कुल सेम हैं, ठीक है। तो आपके पास जो सिलेबस है लगभग ऑलमोस्ट, मतलब जितने भी UKSSSC कहेंगे या UKPSC के जो group C के एग्ज़ाम्स हैं, सब में एक जैसा सिलेबस आपको देखने को मिलेगा। तो देखो, पहला प्रश्न यहाँ पे वर्तनी की शुद्धि पूछा गया है आपको। तो पहला ही प्रश्न है कि इनमें से हमें शुद्ध बताना है, ठीक है। तो देखो, आपके पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं और आपको एक शुद्ध है इनमें से, बाकी सारे अशुद्ध हैं, ठीक। तो यहाँ पर एक ही ऑप्शन, जो ऑप्शन ए है वो इसका सही हो जाएगा। अधिशासी इस तरह से लिखते हैं। मैंने आपको प्री, जो मेरे प्री, प्रीवियस यानी इससे पहले कि जो मैंने वर्तनी के दृष्टिकोण से जो शुद्धिकरण होता है ना, वर्तनी शुद्धि, तो वो मैंने वीडियोस भी बनाए हुए हैं इस पर। अगर आपने वो नहीं देखे तो चैनल पे जाके आप देख सकते हो। तो आगे बढ़ते हैं, हमारा सेकंड प्रश्न है, समस्त कारणों के रहते हुए भी कार्य की उत्पत्ति न हो तो अलंकार होता है। देखो, जब कोई कारण नहीं है फिर भी कोई कार्य हो रहा है, ठीक, तो वहाँ पे हमेशा विभावना अलंकार होता है, जहाँ पे बिना किसी कारण के भी कार्य हो रहा है। जैसे एक उदाहरण अगर मैं आपको बताऊं, बिन पग चले सुने बिन काना, यानी कि बिना पैरों के चल रहे हैं और बिना कानों के सुन रहे हैं, तो यहाँ पे मतलब कारण नहीं है फिर भी कार्य हो रहे हैं। तो ऐसे जहाँ पे भी आपको इस तरह के उदाहरण मिले जहाँ पे बिना कारण के कार्य का होना संपन्न होता है, वहाँ पे सदैव विभावना अलंकार होता है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, विपात्र के लेखक हैं। तो विपात्र यहाँ पे जो लिखा है, सीधा आंसर पे चलेंगे। डी इसका सही हो जाएगा, गजानन माधव मुक्तिबोध ने विपात्र इनका उपन्यास है, ठीक। तो ये इनको इन्होंने लिखा था, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं, नंबर चार हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से सुरसरी का पर्यायवाची शब्द है सुरसरी। तो सुर का मतलब होता है देवता, सरी का मतलब होता है नदी। तो देव नदी यहाँ पे कहते हैं जानवी को, और जानवी कहते हैं ये दोनों ही, जैसे सुरसरी है, जानवी है, ये गंगा के पर्यायवाची हैं। अब इसको याद करने के लिए मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ। जानवी गंगा को इसलिए कहते हैं क्योंकि हरिद्वार में एक जानू ऋषि का आश्रम हुआ करता था। तो जब भगीरथ उन्हें लेके जा रहे थे गंगा जी को, तो जानू ऋषि का जो आश्रम था उससे होकर के वो गुजर रही थी। तो उसमें जो जानू ऋषि थे उनका ये मानना था कि मैं आपके मतलब गंगा जी को उन्होंने कहा कि मैं यहाँ से आपको जाने तभी दूँगा जब आप भविष्य में एक जानो जानवी या जानू के नाम से आपको मतलब मेरे नाम की आपको कोई पहचान मिले। तो उसी दिन से गंगा को जब वहाँ से गुजरना था तो उन्होंने इसकी स्वीकृति प्रदान कर दी और उसी दिन से गंगा को जानवी भी कहा जाता है, ठीक। तो जानवी और सुरसरी, सुरसरी यानी कि देवताओं की नदी है, ठीक, तो इसलिए उनको सुरसरी कहते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको अब ये दोनों पर्यायवाची गंगा के हमेशा याद रहेंगे, ठीक। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा पांचवा प्रश्न है, निम्नलिखित में से सन्मति का संधि विच्छेद है। तो सीधे मैं आपको आंसर बताऊंगी। इसका जो ऑप्शन डी है वो सही हो जाएगा, सत धन मति हो जाएगा, ठीक है। तो सत धन मति बराबर मतलब इनको मिला करके क्या बना है, सन्मति बना है, ठीक है। तो यहाँ पे तौ का नौ हो जाता है, ये संधि का एक नियम है और यहाँ पे ये व्यंजन संधि का उदाहरण है, ठीक। ओके, नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द औ उपसर्ग लगा करके नहीं बना है, नहीं पूछा गया है, यानी कि तीन औ उपसर्ग से बने हैं, एक नहीं बना है। देख लेते हैं कौन सा नहीं है। अवगुण, अवधेश, अवनति, अवकाश। देखो अवकाश में भी उपसर्ग लगा है, अवनति में भी लगा है, ठीक है, अवगुण में भी अव उपसर्ग लगा है। तो अवधेश जो है ना, ये उपसर्ग विधि से बना हुआ शब्द नहीं है। इसमें है अवध, अवध जो कि अवध प्रांत है, लखनऊ के आसपास और यूपी का एक प्रांत है अवध, ठीक। तो अवध धन ईश, ईश इसमें प्रत्यय लगा हुआ है, या तो हम इसे प्रत्यय विधि से बना हुआ शब्द कहेंगे या इसमें संधि से, संधि विधि से बना हुआ शब्द है, ठीक है। अवध धन ईश, ठीक है। तो यहाँ पे बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नंबर सेवन है, निम्नलिखित में से उत्पत्ति की दृष्टि से ही सौभाग्य शब्द है। तो सौभाग्य जो है आपका तत्सम शब्द है, ठीक है, सौभाग्य।
आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से पत्राचार के किस प्रारूप में संबोधन और स्वनिर्देश नहीं होता है? तो बिल्कुल यहाँ पे ज्ञापन जो होता है ना, उसमें ना तो संबोधन होता है और ना ही स्वनिर्देश होता है, ठीक है। तो बाकी इन सब में संबोधन भी होता है और स्वनिर्देशन भी होता है। नंबर नाइन है, गरम शब्द निम्नलिखित में से किस भाषा से हिंदी में आया है? तो ये आया है फारसी भाषा से, जो कि गरम शब्द जो है ना वो फारसी भाषा का है, ठीक है। और इन्हें विदेशज, जो विदेशी, विदेशज शब्द होता है ना हिंदी में, व्युत्पत्ति के आधार पे देशज, विदेशज, तत्सम, तद्भव जो शब्द होते हैं ना, तो उसमें जो विदेशज शब्द है उसमें आता है गरम शब्द और विदेशज के अंदर ये फारसी भाषा का शब्द है, ठीक। अब नंबर टेन प्रश्न है हमारा, स्पर्श संघर्षी व्यंजन है। देखो क और ग तो जो है वो कंठ्य ध्वनियाँ हैं, सौ स्पर्श संघर्षी व्यंजन है स, ठीक है। और जो चौ है यहाँ पे एक ही बचता है, चौ जो चौ वर्ग होता है ना उसको स्पर्श, भले वो स्पर्शी व्यंजन के अंदर आता है लेकिन थोड़ा संघर्ष के साथ उस पर बोलना पड़ता है, तो इसलिए इसको स्पर्श संघर्षी के अंदर भी रखा जाता है, ठीक है। कोई शब्द में कौन सा सर्वनाम है? तो कोई, कोई से हमें ना तो किसी व्यक्ति का बोध हो रहा है, कोई, कोई कहता है ना कोई, तो यहाँ पे सीधे सीधे एक अनिश्चय, यानी कि किसी का निश्चय नहीं है, कोई आ रहा है, जैसे बोलते हैं ना कोई आ रहा है, कौन आ रहा है, बस कुछ पता नहीं होता है, लेकिन कोई आ रहा है, ठीक है, कोई जा रहा है, तो कोई अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, ठीक है। नंबर ट्वेल्व है, जो सज्जन होता है उसका सभी लोग आदर करते हैं, किस प्रकार का वाक्य है? तो देखो यहाँ पर जो और उसका, ये दो जो शब्द है ना, इन्होंने पूरे वाक्य को आपस में जोड़ दिया है, यानी कि सरल वाक्य है और एक संयुक्त वाक्य है, तो इन्होंने क्या कर दिया है, आपस में इस पूरे वाक्य को जोड़ दिया है। तो ये सीधी सी बात है, ये एक मिश्र वाक्य के अंदर आता है, ठीक है। अच्छा, अगला प्रश्न है हमारा तेरहवां, वह घर पहुँच गया, इस वाक्य में पहुँच गया निम्नलिखित में से किस क्रिया का उदाहरण है? तो ये पहुँच गया यानी कि पूरी क्रिया हो रही है, ठीक है। तो पहुँच गया, इससे हमें क्या पता चल रहा है कि भाई वो पहुँच चुका है, पहुँच गया है, पूरी क्रिया हो रही है, तो सीधे सीधे इसका आंसर सी हो जाएगा, ये एक संयुक्त क्रिया है, है ना। तो क्रिया क्या बताई थी हमने कि जो जिस कार्य से, जिस शब्द से हमें किसी भी कार्य के होने या करने का बोध होता है वही क्रिया होती है। तो यहाँ पे पहुँच गया यानी कि एक पूरा काम कर चुका है वो, तो यहाँ पे एक संयुक्त क्रिया हो जाएगी, सी आंसर राइट हो जाएगा, ठीक। चौदहवां प्रश्न है हमारा, पानी पीकर घर पहुँचना, यानी कि पहले काम निकाल देना फिर बाद में उसका आ, उसके बारे में सोचना, ठीक है। तो काम निकलने के बाद सोचना, डी सही हो जाएगा। पंद्रहवा प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित शब्दों में, निम्नांकित शब्दों में से पुल्लिंग शब्द है। तो यहाँ पे पुल्लिंग शब्द एक ही है, वो है गुणदोष, ठीक है। मुदिता भी स्त्रीलिंग है, संहिता भी, ज्योत्सना, ये सारे क्या हैं, स्त्रीलिंग शब्द हैं, गुणदोष यहाँ पे पुल्लिंग है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी को साहित्य अकादमी पुरस्कार किस रचना के लिए मिला था? तो यहाँ पे आलोक पर्व उनकी रचना थी, उसके लिए उन्हें एक निबंध है उनका आलोक पर्व, और इस रचना के लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, ध्यान रखिएगा। फिर है निस्सीम व उत्पत्ति शब्दों के विलोम शब्दों का सही जोड़ा है, यानी कि एक तो निसीम शब्द है और एक उत्पत्ति, इन दोनों शब्दों का हमें विलोम बताना है और एक जोड़े में बताना है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा, निसीम यानी कि जिसकी कोई सीमा नहीं हो, और उसका विलोम क्या हो जाएगा, सीमित, यानी कि जिसकी सीमा निर्धारित हो, ठीक। और उत्पत्ति और नाश, उत्पत्ति का मतलब होता है उत्पत्ति, किसी चीज़ का सृजन होना, उत्पत्ति होना, ठीक है, और उसका विलोम क्या हो जाएगा, नाश हो जाएगा, ठीक। तो ये बी ऑप्शन हमारा इसका सही हो जाएगा। आ, अगला प्रश्न है हमारा नंबर अठारह, अभिजात शब्द का अर्थ है। अभिजात क्या होता है कि एक जो हम कहते हैं ना एक अभिजात वर्ग, समाज का एक अभिजात वर्ग। अभिजात का मतलब होता है जो थोड़ा जाना माना हो या कैसा ना गुणी व्यक्ति हो, इस तरह से, तो उसको कहते कहते हैं अभिजात। तो अभिजात का मतलब होता है पूज्य। को भौरा, सूर्य, कमल ये तो हो नहीं सकते, ठीक है। तो यहाँ पे सीधी सी बात है, पूज्य जो वर्ग होता है तो उसी को अभिजात शब्द से अभिहित किया जाता है, ठीक। अगला है हमारा उन्नीसवां प्रश्न है, यौगिक संज्ञा कहते हैं। देखो यौगिक संज्ञा, जिन संज्ञाओं के भिन्न भिन्न शब्द सार्थक होते हैं ना, उन्हें यौगिक संज्ञा कहते हैं, ठीक है, योग से बने हुए। तो जिन संज्ञाओं के भिन्न भिन्न शब्द सार्थक हों, इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अलग अलग शब्द हैं लेकिन फिर भी सार्थक हैं, यानी कि अर्थ सहित हैं, तो फिर वो उन्हें यौगिक संज्ञा कहते हैं, ठीक, ए। अगला है हमारा लास्ट प्रश्न है, प्रश्न का सही वर्ण विच्छेद है। देखो दोस्तों, इस तरह के प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछे जाने लगे हैं और आपको बहुत ही ध्यानपूर्वक ये करने होते हैं, ठीक है। मैंने प्रीवियस एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको शायद रॉ के रूप में या इस तरह से मेरे दो वीडियो बने हुए हैं इस पे वर्ण विच्छेद पे, तो आप ज़रूर देख लीजिएगा। तो वर्ण विच्छेद किस तरह से करते हैं, देखो यहाँ पे प्रश्न जो शब्द लिखा हुआ है ना, इसमें हमें पता, सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए कि इसमें प जो प्र है उसमें प आधा है या र आधा है। तो देखो यहाँ पे प जो है ना ये आधा हो जाएगा, ये आधा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो अ है, र है ना, उसके साथ अ लगा हुआ है, तो प्र फिर श भी आधा है तो इसको हम इस तरह से लिखेंगे, प्रश्न, फिर न और नौ के साथ हलंत और फिर उसका अ। तो यहाँ पे हम देख लेंगे इस तरह से किसमें आ रहा है। तो देखो सी ऑप्शन में बिल्कुल यही आ रहा होगा, प, फिर र, फिर अ, फिर श, फिर न और फिर उसका अ, ठीक है। तो यहाँ पे सी इसका सही आंसर हो जाएगा प्रश्न, क्योंकि प्रश्न में प आधा है, र पूरा है, ठीक है। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा, इससे आपको काफ़ी मदद मिली होगी और आने वाले परीक्षा के किस तरह से प्रश्न पूछे जा रहे हैं ये आपको पता चला होगा। दोस्तों बने रहिए चैनल में, मिलते हैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ जो आपको आगामी परीक्षाओं में ज़रूर हेल्प पहुंचाएंगी। और उम्मीद करती हूँ कि आपको ज़रूर अच्छा लगा हो, और अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि मुझे और अच्छे वीडियोस आपके लान आपके लिए लाने के लिए मोटिवेशन मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। Thanks for watching.